दोनों के नरक पड़ने की संभावना है। वो धन दे के समझते हैं, हम गुरु दक्षिणा दे दी, जो चाहे। गुरु की बातें नहीं मान रहे, एक न सुनई, एक नहीं, एक न सुनई, शिष्य सुन नहीं रहा और गुरु देख नहीं रहा कि ये शिष्य है, इसके आचरण भ्रष्ट होते जा रहे हैं, ये दुर्गति को जाएगा। तो बोले फिर दोनों का पतन हो जाएगा। ये खिलवाड़ का मार्ग नहीं है। अब एक जगह तो कहा, हरे शिष्य धन शोक न हरई, सो गुरु घोर नरकमा परे। अगर शिष्य के धन का अपहरण कर रहा है, मनमानी आचरण के हम गुरु हैं और उसको परम पद भगवत प्राप्ति का रास्ता ही नहीं बता रहा है, तो बोले ऐसे को घोर नरक की प्राप्ति होगी। पक्का। गुरु हमारी माँ है। माँ शब्द से किसको रोमांच नहीं हो जाएगा? बहुत ही राक्षस ही होगा तो बात अलग है। नहीं, माँ शब्द जहाँ आता है ना, माँ, तो एक बार हृदय द्रवित हो जाता है। तो आज तक किसी बेटे ने thank you बोला क्या? धन्यवाद बोला क्या? बोलना। किसी ने माँ को नहीं बोला। क्यों? यार मेरी माँ है, अगर उसको कहो ना इतना सब किया आप इसको thank you बोलो, तो बेटा भी नहीं बोलेगा। राइट? किसी कोई और है क्या कि थैंक यू बोले? मेरी माँ है। ऐसे गुरु से प्रेम कर लो, कोई ऋण नहीं। अलग होकर प्रेम करोगे तो ये ऋण ऋण की बात है। अपने पिता से पाँच सौ रुपया मांगो, दो, नहीं नहीं तुम्हें देना पड़ेगा। पापा हमें काम है, देना पड़ेगा आपको। तो पाँच सौ रुपया लेने के बाद आप सोचोगे कि तुम्हारी ऋणी ऋणी हो गए। अगर कोई कहे, अगर पापा कहे भी देला, देख पाँच सौ लिए जा रहा है, इसमें पचास बचा के लाना, हाँ हाँ, वो क्यों? मेरे पापा हैं कि गुरु हमारी माँ है, गुरु हमारा पिता है, गुरु हमारा सर्वस्व है। तो जब वही हमारे सर्वस्व है तो हम ऋण क्या चुका है? उसमें कोई ऋण थोड़ी हम ले रहे हैं। क्या हम गुरुदेव से ऐसा प्यार नहीं कर सकते? क्यों गुरुदेव से प्यार नहीं? तुम्हें हो माता च पिता तुम्हें हो, क्या ऋण गुरुदेव? हम अज्ञानी जीव आपके बच्चे हैं, आपके हैं, आप बस ये हमको अलग नहीं रहना, उनके बच्चे बन करके रहना है। आपके हैं। जैसे छोटा बच्चा है ना, किसी दुकान के सामान को देखा ललचाने लगा तो माँ झटका मारती है, फिर नहीं, फिर चुपचाप चल देता। फिर उसको कुछ ऐसे ही, हे गुरुदेव मेरा हाथ पकड़े रहना, मैं संसार के मनोहर मनोरंजन को देखकर कभी भी ललचा सकता हूं, आप हमें संभाले रहना। शिष्य ने सर्वस्व दे दिया और गुरु ने कुछ स्वीकार नहीं किया। शिष्य ने कुछ रखा नहीं और गुरु ने कुछ स्वीकार नहीं किया। वीर शिवाजी के यहाँ पधारे स्वामी श्री रामदास जी महाराज, और वो तो घबरा गए कि इतने बड़े महापुरुष गुरुदेव पधारे, अब इनको
तुरंत पूरा खजाना, पूरा राज्य, पूरा राज परिवार सब लिखकर उनकी झोली में डाल दिया। उन्होंने देखा, हाँ कहा ठीक, कागज वापस किया। आज से राज्य मेरा, वैभव मेरा, तू मेरा।
धर्म पूर्वक शासन कर।
उन्होंने सब दे दिया, उन्होंने कुछ नहीं दिया। ये गुरु हमारी माँ है, गुरु हमारे पिता। आप माँ को कोई वस्तु दे जाके खान पान की तो खाने नहीं लगेगी, वो संभाल के अगले टाइम के लिए तुम्हारे लिए ही रखेगी। ये अभी तो लाए ना, अभी कल शाम के इसको पवाएँगे जब आएगी। ऐसा दुलार माँ का होता है। ऐसे गुरुदेव करुणामय है। हमारे को अगर तुमसे कुछ चाहिए तो तुम्हारा फिर गुरु बनने का अधिकार ही नहीं है। तुम्हारा हम गुरु पद स्वीकार ही नहीं किए। और अगर तुमसे आशा नहीं रखते हैं तो तुम्हें आशा रहित कर सकते हैं। और आशा रहित हो जाना ही परम पद प्राप्ति का हेतु होता है।